हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ poha bathua की tikki. poha bathua की tikki बहुत ही करारी और स्वादिष्ट बनती है। इसके लिए एक bowl मैंने सबसे पहले poha लिया है। इसे अच्छी तरह तीन, दो तीन बार पानी से धोकर साफ़ करके हम एक घंटे के लिए भिगो देंगे। भिगोने से इतने सॉफ्ट हो जाएँगे कि मिक्सिंग हो जाएँगे। और इसके बाद मैंने एक bowl ही Boiled Potato लिया है, कद्दूकस कर लिया इसे। कद्दूकस करके ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा इसमें। ये एक घंटे बाद देखिए हमारा poha अच्छी तरह भीग गया है, सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसे, और ये एक bowl मेरा Boiled Potato तैयार है। एक bowl ही मैंने bathua लिया है जो अच्छी तरह धोकर साफ़ करके काट लिया है। अब मिक्सिंग bowl में हम सबसे पहले निचोड़ निचोड़ कर poha निकाल लेंगे। पोहे में हम Boiled Potato मिक्स कर लेंगे और इसी में हम bathua भी मिक्स कर लेंगे। अगर bathua नहीं है तो आप इसकी जगह पालक या मेथी को भी मिला सकते हैं, पर आज मैं poha bathua की tikki बना रही हूँ इसलिए मैंने ये लिया है। दो चम, दो टेबलस्पून मैंने इसमें Suji डाली है, दो कटी हुई हरी मिर्च डाली है। Suji हमारी बाइंडिंग का काम करेगी। एक चम्मच Chaat Masala, एक से डेढ़ चम्मच नमक, नमक स्वाद अनुसार है आपका, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच मैंने लाल मिर्च लिया है, आधा चम्मच अमचूर लिया है। इसमें सूखे मसाले मिलाएंगे। एक चम्मच मैंने Kitchen King डाला है। Kitchen King से इसका स्वाद बहुत ही अच्छा हो जाता है। tikki का मसाला हमारा बहुत ही tasty बन जाता है। अब हम इस पूरे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन सब के अच्छे से रोल बनाते हुए हम इसको फ्लैट करके tikki का रूप दे देंगे। ये देखिए, इसके गोले बना के हमने फ्लैट करके tikki का रूप दे दिया है। अब इसे हम Bread crumbs में कोट करेंगे। इस tikki को दोनों तरफ से हम करके और किनारे भी हम अच्छे से कोट कर लेंगे और इसे रखते जाएंगे हम तैयार करके tikki तलने के लिए। इस तरह से हम बाकी टिक्कियाँ भी तैयार कर लेंगे। पूरे मसाले की tikki आप तैयार कर लीजिए और उसके बाद हमारी तलने के लिए तैयार हो जाएगी। अगर थोड़ी देर पहले भी आप बना के रख दें तो बहुत अच्छे से सेट हो जाएगी ये। ये देखिए हमारी टिक्कियाँ तलने के लिए तैयार है। अब पैन में हम दूसरी तरफ तेल गरम होने के लिए रख देंगे। ये तेल गरम हो गया है मेरा। अब हम इसमें एक एक करके tikki तल लेंगे।
एक एक करके हम जगह बनाते हुए tikki को तलने के लिए इसमें पैन में डाल देंगे। इसमें आँच हमें लो टू मीडियम रखनी है, बहुत हाई नहीं रखनी, ताकि tikki अंदर तक सिक जाए। ये टिक्कियाँ हमारी तल रही हैं। अब इसमें हम चेक कर लेंगे कि हमारी tikki अच्छे से सिक गई है नीचे से, तो हम इसको पलट देंगे। tikki का हमें आँच लो टू मीडियम ही रखनी है, बहुत तेज़ नहीं रखनी। ये देखिए हम चेक कर लेते हैं, एक तरह से हमारी सिक गई है, हम इसको पलट देंगे, दूसरी साइड से सिकने के लिए रख देंगे। अब हमारी टिक्कियाँ दोनों तरफ से सिक गई हैं, इसे हम छलनी में निकाल लेंगे। इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाने के बाद हमारी सर्व करने के लिए टिक्कियाँ तैयार हैं। ये सर्विंग प्लेट में हम निकाल लेंगे। गरम-गरम tikki हम सर्व करेंगे। इसे धनिया पुदीने की चटनी के साथ, सॉस के साथ या खट्टी मीठी गुड़ इमली के चटनी के साथ खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। ये गुड़ इमली की चटनी बनाई है मैंने और धनिया की चटनी बनाई है। इसके साथ ये देखिए tikki हमारी गरम-गरम स्वादिष्ट tikki तैयार है खाने के लिए। लीजिए, खाइए और खिलाइए। पोहे बथुए की स्वादिष्ट करारी tikki है, बहुत ही कुरकुरी स्वादिष्ट बनती है, ज़रूर बनाइए।